नमस्कार, सुस्वागतम, welcome. मैं Nidhi Shrimali आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने सिंह राशि वालों का जून महीने का मासिक राशिफल लेकर उपस्थित हुई हूँ। और क्या आप जानना नहीं चाहते कि आपके सप्तमेश शनि, भाग्येश मंगल, कर्मेश शुक्र और लाभेश बुध के स्वग्रही होने के क्या परिणाम आपको इस माह देखने को मिलेंगे? डेफिनेटली बहुत ही सकारात्मक रहेंगे, परंतु डिटेल में अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो के अंत तक आप मेरे साथ जरूर बने रहिए, क्योंकि आज यही जानकारी मैं आपके सामने प्रस्तुत करूंगी। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले इस माह के कैलेंडर से। तीन जून को अपरा एकादशी का व्रत किया जाएगा। पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस आएगा। वहीं छह जून को शनि जयंती मनाई जाएगी और वट सावित्री व्रत किया जाएगा। नौ जून को महाराणा प्रताप जयंती मनाई जाएगी। सोलह जून को गंगा दशहरा और बटुक भैरव जयंती आ रही है। साथ ही फादर्स डे भी पूरा वर्ल्ड इस दिन मनाएगा। अठारह जून को निर्जला एकादशी का व्रत किया जाएगा, जो कि सभी एकादशियों में सबसे सर्वश्रेष्ठ एकादशी मानी गई है। और इक्कीस जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पूरा भारत और पूरा विश्व मनाएगा। तो ये तो हुई इस माह के कैलेंडर की बात। अब आ जाते हैं सीधा सभी नौ ग्रहों पर कि सभी ग्रहों के क्या परिवर्तन इस माह में होने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं ग्रहों के राजा सूर्य की, जो कि वर्तमान में अपनी समराशि वृषभ में विराजमान है और आपके राशि स्वामी भी है। पंद्रह जून को अपनी समराशि मिथुन में प्रवेश करेंगे। वहीं बुध ग्रह की बात करें तो वर्तमान में अपनी समराशि वृषभ में विराजमान है। चौदह जून को अपनी खुद की राशि मिथुन में स्वग्रही हो जाएंगे। उनतीस जून को पुनः राशि परिवर्तन कर वे अपनी समराशि कर्क में प्रवेश करेंगे। मंगल ग्रह वर्तमान में अपनी अतिमित राशि मीन में विराजमान है और एक जून को ही अपनी खुद की राशि मेष में स्वग्रही होंगे। गुरु ग्रह इस पूरे माह अपनी समराशि वृषभ में विराजमान रहेंगे। शुक्र ग्रह वर्तमान में अपनी खुद की राशि वृषभ में स्वग्रही होकर विराजमान है और बारह जून को अपनी अतिमित्र राशि मिथुन में प्रवेश करेंगे। वहीं शनि ग्रह अपनी खुद की राशि कुंभ में पूरे माह स्वग्रही होकर विराजमान रहेंगे। राहु और केतु अपनी समराशियां मीन और कन्या में इस माह विराजमान रहने वाले हैं। तो ये तो हुई इस माह के ग्रहों के फेरबदल की बात। अब ग्रहों के इस फेरबदल पर ही आधारित होता है मासिक राशिफल। तो बिना कोई देर किए हुए शुरू करते हैं सिंह राशि वालों का जून महीने का मासिक राशिफल। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो मैं आपको राशिफल देती हूँ ये चंद्र गणनाओं पर आधारित रहता है और आप इसे अपनी राशि और लग्न दोनों के हिसाब से देख सकते हैं।
तो सबसे पहले आपके राशि स्वामी सूर्य की बात करते हैं, जो कि इस माह, आधे माह तक तो गुरु और शुक्र के साथ में युति करके विराजमान रहेंगे और 15 जून को लाभेश के साथ में युति करेंगे। अब सूर्य की पोजीशन यानी आपके लग्नेश की पोजीशन देखिए कि सूर्य यानी आपके लग्नेश, आपके पंचमेश और आपके कर्मेश, इसके साथ में सूर्य की युति होगी। तो दो केंद्र स्थान के स्वामी और एक त्रिकोण का स्वामी, ये तीनों मिलेंगे और आप समझिए कि ये युति बहुत ही अच्छी और आपके लिए सफलतादायक साबित हो सकती है। यहाँ पर गवर्नमेंट जॉब मिलने के पूरे योग बने हुए हैं। पहले एग्जाम दे रखा है, रिजल्ट का इंतजार है, तो इस माह आपका रिजल्ट बहुत ही सकारात्मक रहेगा। और यदि इस महीने एग्जाम होना है तो डेफिनेटली सेलेक्ट हो जाएंगे। अगर आप ऑलरेडी गवर्नमेंट जॉब में हैं तो बहुत ही शानदार परिणाम आपको मिलने वाले हैं। अधिकारी आपसे प्रसन्नचित्त नजर आएंगे, अटका हुआ प्रमोशन, इंक्रीमेंट मिलने के प्रबल योग बनेंगे। वहीं सामाजिक कार्यों में आपकी भागीदारी बढ़ेगी और समाज में आपका कद बढ़ेगा, प्रभाव क्षेत्र बढ़ेगा। रिश्तेदारों में भी आपकी एक पकड़ बढ़ेगी, एक प्रभाव बढ़ता हुआ दिखाई देगा, आपकी धाक बढ़ेगी। वहीं आप अपनी बातों को हर जगह, हर क्षेत्र में बड़े ही स्ट्रांगली रख पाएंगे और आपकी बातों को लोग मानने पर मजबूर होंगे, यानी आप पब्लिक फिगर बनते हुए दिखाई देंगे। सोशल मीडिया पर भी आप छाए रहेंगे, आपकी प्रसिद्धि में चार चांद लगेंगे। और जब सूर्य 15 जून को लाभेश के साथ में आकर युति करेंगे तो लाभ की स्थितियां शानदार बढ़ेगी, अचानक धन लाभ के भी योग बनेंगे। या इलेक्ट्रॉनिक से संबंधित जो लोग काम करते हैं या बिजली का काम करते हैं उनके लिए भी ये महीना बहुत ही अच्छा और डेफिनेटली अच्छे लाभ का रहेगा। अब आते हैं आपके धन स्थान पर और आपके लाभ भाव पर, जिसकी मैंने अभी चर्चा की है। आपके लाभेश और धनेश दोनों ही बुध हैं और बुध लाभ भाव में स्वग्रही हो रहे हैं। यहाँ पर मैंने आपको पहले ही बोला था कि चार चार ग्रहों के स्वग्रही होने के क्या परिणाम मिलेंगे, तो उन परिणामों पर मैं चर्चा कर रही हूँ। बुध बहुत अच्छे परिणाम देने वाले हैं। धनेश है, हालांकि धन स्थान में केतु बैठे हैं, कहीं ना कहीं पैतृक संपत्ति संबंधी विवादों में बहुत शांत रहें और ऐसे विवादों को बहुत ज्यादा बढ़ने ना दें, बड़ों पर छोड़ दें, बड़े अपने आप सब बेटर ही करेंगे आपके लिए। पर प्रोफेशनल लाइफ में ये समय आपके लिए बहुत ही शानदार उन्नतिदायक रहेगा। IT field से जुड़े हुए लोगों को प्रमोशन के साथ में ट्रांसफर मिल सकती है या फिर कोई जॉब स्विच करने के ऑफर आ सकते हैं।
इस समय आपकी योग्यता आप साबित करने में सफल होंगे। वहीं व्यापारिक वर्ग के लिए ये समय बहुत ही अच्छा है। आप कोई भी व्यापार करते हो, इस समय व्यापार का कारक ग्रह है बुध, और व्यापार और लाभ भाव में जो ओवरऑल लाभ देखते हैं उस लाभ भाव में स्वग्रही हो रहा है, तो व्यापार में बहुत अच्छी उन्नति आप करेंगे। अचानक धन लाभ भी मिलेगा, पहले जो कोई अटका हुआ पैसा है वो भी मिल जाएगा और आप अपने व्यापार को बढ़ाने की योजनाओं पर भी कार्य करेंगे। यहाँ आपके व्यापार के इस यात्रा के अंदर आपको कई ऐसे लोग मिलेंगे जो कि आपके व्यापार को आगे बढ़ाने में आपकी मदद करें। कुछ वीआईपीज भी आपके सर्कल में जुड़ सकते हैं और इस समय आपको अपने बड़े भाई बहनों का, परिवार का भी सपोर्ट मिलेगा। तो ये बुध के परिणाम बहुत ही शानदार इस महीने मिलेंगे। अब आते हैं सीधा आपके पराक्रम भाव पर। देखिए, आपके पराक्रमेश और कर्मेश है शुक्र। 12 जून तक का शुक्र का जो सफर है, क्योंकि शुक्र यहाँ पर मालव्य नामक महापुरुष योग कर्म भाव में बना रहे हैं। लग्नेश के साथ शुक्र की युति भी हो रही है। बहुत शानदार शुक्र के परिणाम 12 जून तक मिल सकते हैं। यानी यहाँ मैं आपको ये कहना चाह रही हूँ कि इस महीने कोई भी इंपॉर्टेंट काम है या फिर आपने बहुत बड़ा कुछ सोच रखा है कुछ करने का, तो आप उसे 12 जून से पहले पहले कर लें, क्योंकि अगर आप उससे पहले करेंगे तो उसके परिणाम भी आपको बहुत ही सकारात्मक मिलेंगे। छोटे भाई बहनों से बहुत अच्छा सपोर्ट मिलेगा, करियर को एक रफ्तार मिलती हुई दिखाई देगी। गवर्नमेंट जॉब से जुड़े हुए लोगों को तो बहुत अच्छा लाभ मिलेगा ही, साथ में शुक्र से रिलेटेड अगर आप कोई भी कार्य कर रहे हैं, इन क्षेत्रों से जुड़े हुए हैं, यहाँ पर आप जॉब कर रहे हैं, तो डेफिनेटली आपको बहुत अच्छा फायदा होगा। अब शुक्र के कार्य तो मैं आपको रोज ही बताती हूँ, restaurant business, food business, parlour business, या फिर आप कॉस्मेटिक का काम करते हैं, इंटीरियर की कोई कंपनी में जॉब कर रहे हैं या फैशन डिजाइनिंग की कंपनी में जॉब कर रहे हैं या उससे रिलेटेड कोई काम कर रहे हैं, ट्रैवल कंपनी में आप जॉब कर रहे हैं या ट्रैवल से संबंधित बिजनेस कर रहे हैं, फ्लावर का आप काम कर रहे हैं, परफ्यूम का आप काम कर रहे हैं, या ऐसी जगहों पर अगर आप जॉब भी कर रहे हैं तो डेफिनेटली ये समय आपको सपोर्ट करेगा। अब आते हैं सीधा आपके योग कारक ग्रह मंगल पर। अब मंगल भी स्वग्रही हो रहे हैं। ये महीना बहुत ही अच्छा है क्योंकि इस महीने चार चार ग्रह स्वग्रही हो रहे हैं और अगर आपके अच्छे भावों में बैठे हैं तो डेफिनेटली इस महीने हर व्यक्ति को बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। अब आपके राशि के लिए तो मंगल योग कारक ग्रह है, सुकेश भी है, भाग्येश भी है, भाग्य स्थान में स्वग्रही हो रहे हैं, तो आपको इसका फायदा तो डेफिनेटली मिलना ही है।
अगर आप कंस्ट्रक्शन लाइन से जुड़े हुए हैं, शानदार काम करेंगे। नए घर का सपना पूरा हो जाएगा, क्योंकि भूमि पुत्र है, भूमि के स्थान के स्वामी है और अपने घर में स्वग्रही हो रहे हैं, यानी भाग्य स्थान में स्वग्रही हो रहे हैं। तो योग कारक मंगल का भाग्य स्थान में स्वग्रही होकर बैठना बहुत शानदार भाग्य को प्रबल करेगा, अचानक धन लाभ दिलवाएगा, इन्वेस्टमेंट की प्रक्रियाओं को बढ़ाएगा, नए काम की शुरुआत आप कर सकेंगे। कोई बड़ी मशीनरी का काम है तो डेफिनेटली शुरू करेंगे। ऑटोमोबाइल से संबंधित अगर आप कुछ काम करना चाहते हैं तो उसमें सफलता मिलेगी। आपका कोई गैराज है तो उसमें सफलता मिलेगी। आप कुछ मैकेनिज्म मैकेनिज्म का कोई काम करना चाहते हैं तो उसमें सफलता मिलेगी। इंजीनियरिंग के क्षेत्रों से जुड़े हुए लोगों को सफलता मिलेगी। आर्किटेक्ट से जुड़े हुए लोगों को, आर्किटेक्ट इंजीनियर को बहुत बड़ी सफलता मिलेगी। नई नई प्रॉपर्टी आप बनाते हुए दिखाई देंगे। प्रॉपर्टी के क्रय विक्रय में आ रही बाधाएं दूर हो जाएगी। मां के साथ आपके संबंध और अधिक प्रगाढ़ होंगे और उनसे फाइनेंशियली हेल्प आपको जरूर मिलेगा। अब अगर आप ट्रेडिंग शेयर्स या क्रिप्टो या फिर लॉटरी ऐसे इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उनमें भी आपको फायदा होगा। बस मंगल से जुड़े हुए कार्यों से संबंधित कंपनीज में इन्वेस्टमेंट कीजिए, या अगर आपने ऐसी इन्वेस्टमेंट पहले कर रखा है तो उससे बहुत अच्छा लाभ प्राप्त करेंगे। तो ओवरऑल योग कारक मंगल के परिणाम भी आपको बहुत अच्छे मिलेंगे। अब आते हैं आपके पंचम भाव पर। आपके पंचमेश हैं गुरु, जो कि आपके अष्टमेश भी हैं। अष्टम भाव में राहु बैठे हैं, यात्राएं अधिक करवाते हैं, पर वो यात्राएं आपकी बहुत ही पॉजिटिव रहेगी और सक्सेसफुल रहेगी। पर गुरु की पोजीशन की बात करें तो कर्म भाव में बैठे हैं, लग्नेश के साथ में युति करके बैठेंगे और कर्मेश के साथ भी युति कर रहे हैं। यहाँ पर पंचमेश की लग्नेश और कर्मेश के साथ युति शानदार करियर में आपको सफलता दिलवाएगी। करियर में जो भी आपने प्लानिंग कर रखी है कि भविष्य को लेकर कि आपको कंसल्टेंसी सर्विस में जाना है, मैनेजमेंट के फील्ड में जाना है, टीचिंग लाइन में जाना है, या फिर आपको कोई भी काम करना है, चाहे शुक्र का हो, चाहे आपको आप सूर्य का काम कर रहे हैं या कोई भी मंगल का काम कर रहे हैं, करियर में आ रही बाधाएं, ऑब्स्टिकल सब समाप्त हो जाएंगे। विद्यार्थी वर्ग को बहुत अच्छे परिणाम मिलेंगे, रिजल्ट बहुत अच्छा रहने वाला है आपका। लक्ष्य प्रदान कार्यों में सफलता मिलेगी, अच्छा कॉलेज मिल जाएगा। अगर हायर एजुकेशन में आप जाना चाह रहे हैं, अच्छा कॉलेज की तलाश कर रहे हैं, तो वो भी आपकी इच्छा पूरी हो जाएगी। वहीं गुप्त शत्रु समाप्त हो जाएंगे, सेल्फ कॉन्फिडेंस इंक्रीज होगा। इस समय यात्राएं करते समय सावधानी रखनी होगी। अब आते हैं सीधा आपके षष्ठम और सप्तम भाव पर। अब यहाँ पर सप्तम भाव में शनि भी शश नामक महापुरुष योग बनाते हुए स्वग्रही हैं और शनि के रिजल्ट तो आपको बहुत ही अच्छे मिल ही रहे हैं और और भी बेहतर मिलेंगे, क्योंकि दूसरे ग्रहों का जब सपोर्ट मिलता है तो और ज्यादा पावर हमको मिल जाती है।
शनि आपकी मेहनत का यथेष्ट फल दिलवाएंगे, जीवन साथी से अच्छा लाभ मिलेगा, व्यापार में आप अच्छी उन्नति करेंगे, किसान वर्ग, ग्रोसरी से संबंधित काम, मेगा मार्ट से संबंधित काम, ऑयल का काम, पेट्रोलियम पदार्थों का काम, जुडिशरी से संबंधित कुछ काम, उन सभी क्षेत्रों में आपको सफलता मिलेगी। शत्रु समाप्त हो जाएंगे। एक योजनाबद्ध तरीके से किए गए कार्यों का विशेष लाभ भी प्राप्त करेंगे। रुपए पैसों से संबंधित मामलों को आप बहुत अच्छे से सेटल और मैनेजमेंट कर पाएंगे। लोन की स्थितियां, कर की, कर्ज की स्थितियों से मुक्ति मिल जाएगी। तो शनि के भी परिणाम आपको बहुत ही बेहतरीन मिलेंगे। तो ये है सिंह राशि वालों का जून माह का मासिक राशिफल, जो कि बहुत ही अच्छा आपके लिए ये माह रहने वाला है। अब इस माह को और अधिक उत्तम आप उपायों से बना सकते हैं। तो अब मैं उपाय जो बता रही हूँ वो ध्यानपूर्वक सुनिए और उसे अपने जीवन में जरूर उतारिए। मंदिर में जाकर देवी देवताओं की पोशाक जरूर दान करें। शनि जयंती पर आग के पौधे पर सात लोहे के कीले चढ़ा दें। काले घोड़े की नाल व नाव की कील से बनी लोहे की अंगूठी मध्यमा अंगुली में शनि जयंती को सूर्यास्त के समय जरूर पहने। छह रविवार को निरंतर दोपहर के समय एक निश्चित आग के पौधे को सींचना चाहिए। वहीं सिंह राशि के जातकों को सोने का सूर्य बनवाकर गले में धारण करना चाहिए। रोजाना सुबह सूर्य देव को आपको इस माह अर्घ जरूर देना है। तो ये तो हुई इस माह के उपायों की बात और इनको आपको जरूर करना है ताकि आप अपने उत्तम परिणामों को और अधिक उत्तम बना सकें। पर यदि आप अपनी पर्सनल जन्म पत्रिका के माध्यम से अपने भविष्य से संबंधित प्रश्नों के उत्तर प्राप्त कर अपने भविष्य को संवारना चाहते हैं, आपके मन में कई प्रकार के प्रश्न चलते होंगे, अगर आप उसके उत्तर प्राप्त करना चाहते हैं सही उपायों के द्वारा, उचित मार्गदर्शन के द्वारा आप अपने जीवन को और अधिक उन्नतिशाली बनाना चाहते हैं, तो आप टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट और पर्सनल मीट के माध्यम से मुझसे जुड़ सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबरों पर कॉल या फिर व्हाट्सएप के माध्यम से आप संपर्क कर सकते हैं। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरु माँ Nidhi Shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, कालसर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें: आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।